नमस्कार, मैं अफजल, आप देख रहे हैं online news india. बीजेपी की बंगाल में महज हार नहीं हुई है, बल्कि ये उनके अहंकार, घमंड, गुरूर और बड़बोलेपन की हार हुई है। आज हम आपको दिखाएँगे कि किस तरह से बीजेपी के जो नेता है वो बयानबाजी कर रहे थे एक महिला को लेकर, और बीजेपी ने अपने पांच-पांच सांसदों को विधायकी का चुनाव लड़ाया और सब अपने आप को मुख्यमंत्री का कैंडिडेट समझ रहे थे और सब धाराशाही हो गए। और साथ में वो बयान भी दिखाएँगे और किस तरह से वो उनके अंदर अहंकार भरा हुआ था, घमंड, तकब्बुर था, वो सब आज चकनाचूर हो चुका है। सबसे पहले आज मैं आपसे जो आपको दिखाने आया हूं कि वो हॉट सीट जो किस जो सबसे ज्यादा चर्चा में बना हुआ था, वो सीट आप जान रहे होंगे कि नंदीग्राम। नंदीग्राम पर बात करूंगा। फिर बाबुल सुप्रियो जिनका सुपड़ा साफ हो गया, एक केंद्र मंत्री दिल्ली से आते हैं, बंगाल के आसनसोल से विधा से सांसद हैं, केंद्र में मंत्री हैं और गायक भी हैं, उनका ये हाल कर दिया कि पचास हजार वोटों से हरा दिया बंगाल की और टॉलीगंज की जनता ने। और लॉकेट चटर्जी बेंग-, बंगाली अभिनेत्री हैं, बंगाल में काफी बड़ा नाम है और वो बीजेपी की सांसद थी, उनको भी विधायक का चुनाव लड़ाया गया, उनका भी क्या हाल हुआ वो भी दिखाएंगे, वो भी बताएंगे। और, और ऐसे कई नाम हैं जो पांच सांसद को चुनाव लड़ाने का फैसला था बीजेपी का और सब किस अहंकार से भरे हुए थे वो आज जरा दिखाएंगे हम। सबसे पहले हम बात करते हैं शुभेंदु अधिकारी वर्सेस ममता बनर्जी की। अभी बताया जा रहा है कि ममता बनर्जी 1600 वोटों से हार गई है नंदीग्राम में। सबसे हॉट सीट बना हुआ था, सबसे चर्चा का विषय, सबसे ज्यादा चर्चा का विषय था कि कौन जीतेगा। ममता बनर्जी ने चुनौती, ममता बनर्जी चुनौती देने के लिए शुभेंदु अधिकारी को उनके घर गई नंदीग्राम। नंदी अधिकारी परिवार का यहाँ पर दबदबा था, लेकिन फिर भी 1600 वोट से ममता बनर्जी हार गई है। पहले दो घंटे तक ये चलता रहा कि नहीं ममता बनर्जी जीत गई। दो घंटे तक भारत के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ होगा कि लाइव टेलीविजन पे ये चला। आप अपने स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि कई चैनलों ने चलाया कि ममता बनर्जी 1200 वोटों से जीत गई। फिर दो घंटे के बाद क्या आता है कि ममता बनर्जी हार गई है। आखिर ये किसकी चूक है, किसकी लापरवाही से ऐसा हुआ? हालांकि ममता बनर्जी ने कहा कि हम कोर्ट जाएंगे, कोर्ट में बातें करेंगे और कोर्ट के कोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे। लेकिन चलिए अब आ, आ, शुभेंदु अधिकारी की बात करते हैं। शुभेंदु अधिकारी जो बार-बार ये कह रहे थे कि बेगम अगर जीत गई तो मिनी पाकिस्तान बन जाएगा, और साथ में और क्या कह रहे थे कि कश्मीर बनने ना दे, अगर टीएमसी जीतेगी तो बंगाल का क्या हाल हो जाएगा, कश्मीर बन जाएगा। और साथ में जिस दीदी का वो पैर छूते थे, आशीर्वाद लेते थे, उनको बेगम कह रहे थे। ये बेहुदापन पर उतर आए थे। और इसके अलावा तो ये तो हो गया, इसके अलावा उन्होंने कहा था कि अगर हम पचास हजार वोटों से नहीं हराया ममता बनर्जी को तो हम राजनीति से संन्यास ले लेंगे। केवल 1600 वोटों से हराया है, क्या अब वो राजनीति से संन्यास लेंगे? पहले तो खबर आई कि ममता बनर्जी जीत गई हैं 1200 वोटों से, लेकिन दो घंटे के बाद आती है कि नहीं नहीं 1600 वोटों से ममता बनर्जी हार गई है। क्या शुभेंदु अधिकारी अपना किया हुआ वादा फर्ज, वो उस वादे पर अटल होंगे, या फिर गौरव गौरव भाटिया जो बीजेपी के प्रवक्ता थे, जिन्होंने कहा था अगर महाराष्ट्र में बीजेपी की सरकार नहीं बनी तो मैं अपना सर मुड़वा लूंगा, या उनके ही जैसा हल करेंगे। और वही एक तरफ पीके, जी हाँ, प्रशांत किशोर, जिनको ले, जिन्होंने कहा था चार महीने पहले कह दिया था कि अगर बीजेपी दो डिजिट पार कर गई तो हम अपने, मेरा जो काम है एडवाइजरी का, राजनीतिक सलाहकार का, वो मैं छोड़ दूंगा, ये किसी और को ऑफर कर दूंगा, मैं अपने काम से संन्यास ले लूंगा। और वो अंतिम दिन तक चुनाव के अटल रहे उस बात पर, और वो, वो करके दिखाया कि सत्तर चौहत्तर सीटों पर बीजेपी को रोक दिया। क्या और साथ में ये भी बता दें कि कई लोग तो उनके इस्तीफे की मांग करते थे। जब सुबह बीजेपी आगे बढ़ रही थी, टैली उनका आगे हो रहा था रुझानों में, तो कह रहे थे कि आज तो प्रशांत, प्रशांत किशोर की, की भी साख दांव पर है, क्या वो अपना इस्तीफा देंगे? ये बात उठ रहा था बीजेपी के कई नेता, संबित पात्रा ने खुले मन से कहा था कई चैनल पर कि आज उनका इस्तीफा, क्या वो आज इस्तीफा लेकर आए हैं अपना, और भी बीजेपी के नेताओं ने उठाया था। लेकिन क्या शुभेंदु अधिकारी इस्तीफा देंगे? चलिए आप आगे बढ़ते हैं। आप अपने स्क्रीन पर देखिए, ये है बाबुल सुप्रियो, केंद्रीय मंत्री हैं, इनको पचास हजार वोटों से टॉलीगंज की जनता ने हरा दिया है, धूल चटा दिया है। ये खुद को सीएम फेस, खुद को बंगाल का मुख्यमंत्री का चेहरा बता रहे थे। जी हाँ, इन ये अपने मन में सपना देख रहे थे कि मैं मुख्यमंत्री बनने वाला हूं, ओवर कॉन्फिडेंस थे, और वो भी उस जगह से हारे हैं जो, जो बंगाल का टॉलीवुड, जी हाँ टॉलीवुड और बंगाली, बंगाल फिल्म, बंगाली फिल्म इंडस्ट्री है, वहां से वो हार गए। जबकि ये खुद गायक है, ये खुद, आ, खुद अभिनेता है, लेकिन उस जगह से इनका हारना क्या एक केंद्र मंत्री का, जो केंद्रीय मंत्री थे, आसनसोल से सांसद है, उनका इस तरीके से हारना क्या बयान देता है, क्या, क्या, क्या दिखाता है, क्या दर्शाता है? और साथ में इनका एक बयान भी मैं याद दिला दूं कि इन्होंने कहा था कि बेटी पराया धन होती है, इसको विदा कर देंगे, लेकिन टॉलीगंज की जनता ने इनको ही विदा कर दिया।
अब चलिए आगे बात करते हैं कि जब बेटी की बात आई तो एक बेटी जिनको दिखाया गया कि ये भी मुख्यमंत्री की फेस है, लॉकेट चटर्जी, जो हुगली से बीजेपी की सांसद है और ये 2015 में बीजेपी में शामिल हुई थी। इनका भी वही हाल हुआ है जो जिस तरीके से बाबुल सुप्रियो का हुआ। ये भी चुनाव हार चुकी है। एक सांसद है, सांसद को लड़ाया गया था और फेस आगे किया गया था कि ये मुख्यमंत्री उम्मीदवार है। जहां भी महिला की बात हो रही थी तो इनको आगे कर दिया जा रहा था कि हमारे पास तो है लॉकेट चटर्जी, लेकिन लॉकेट चटर्जी भी चुनाव हार चुकी है। लॉकेट चटर्जी भी उन्नीस हजार वोटों से हार गई और इनको हराया है असित मजूमदार ने, जो टीएमसी के कैंडिडेट थे, और चूर चूरा सीट से ये चुनाव लड़ी थी। तो लॉकेट चटर्जी का वही हाल हुआ जो बाबुल सुप्रियो का हुआ। हालांकि बाबुल सुप्रिया का तो बाबुल सुप्रियो का तो सुपड़ा ही साफ हो गया, लेकिन अब सवाल ये बन रहा है कि भारत सरकार की प्रतिष्ठा दांव पे थी, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद आ रहे थे प्रचार करने, उन्होंने पूरे कैबिनेट को लगा दिया था और एक केंद्र मंत्री का इस तरीके से हारना, क्या इस्तीफा लेंगे लेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी? उनको मंत्री पद से इस्तीफा दिलाएंगे बाबुल सुप्रियो को कि जिस तरह से उनकी करारी हार हुई है कि पचास हजार वोट से वो हार जाते हैं। शायद आपने नहीं सुना होगा, ये लोकसभा का चुनाव नहीं बल्कि विधानसभा का चुनाव है। अपने आप में एक मायने रखता है कि इतने बड़े स्टार वो आसनसोल के आसनसोल से सांसद थे, वो चले गए थे लड़ने के लिए टॉलीगंज। एक और बड़ी शख्सियत जो मनोज तिवारी, पूर्व क्रिकेटर, आपने कई मौके पर देखा होगा कि, आ, कि क्रिकेट खेलते हुए भारतीय टीम की तरफ से और कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से भी खेलते थे। इनको ममता बनर्जी ने अपनी पार्टी के, के टिकट पर चुनाव लड़ाया था हावड़ा के शिवपुर से, जहां पर ये चुनाव जीत गए। टीएमसी के ये उम्मीदवार थे, इन्होंने अच्छी तरीके से चुनाव जीता और ये कितने वोटों से जीता ये भी देख लीजिए कि ग्यारह हजार वोटों से अपने प्रतिद्वंदी को हराया। तो इस तरीके से जो बीजेपी और बीजेपी और टीएमसी की जो लड़ाई थी, कहा जाता है दो सौ पार, दो मई दीदी दीदी गई, मिथुन चक्रवर्ती आए थे, कोबरा, मैं आमी कोबरा सीधा डसता हूँ, हाँ ये बातें कह रहे थे। आज कोबरा किस बिल में है, कहाँ छिपा है, पता नहीं, अता नहीं, क्यों आखिर बाहर नहीं आ रहे कोबरा जनाब, वो नहीं बताएंगे। तो और एक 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 राज्यसभा सांसद है जो पहले पत्रकार भी थे, 2016 में में वो से वो राज्यसभा सांसद थे और वो विधायक का चुनाव लड़ने के लिए उन्होंने राज्यसभा सांसद पद से इस्तीफा दे दिया, स्वपन दास गुप्ता, उनका भी जनता ने वही हाल किया। तो बीजेपी के जितने भी टॉप मोस्ट लीडर थे सबको धराशायी होना पड़ा है, कोई नहीं जीत पाया। इसी तरीके से एक और निश्चित प्रमाणिक, जी हाँ निश्चित प्रमाणिक जो है वो बीजेपी कूच बिहार से सांसद है और पिछले साल ही वो बीजेपी में माफ कीजिएगा 2019 में बीजेपी में शामिल हुए थे। हालांकि लोकसभा का चुनाव तो जीत गए लेकिन विधानसभा का चुनाव हार गए। तो इस पर सवाल भी खड़ा होता है कि जो सांसद है, जनता ने सही फैसला सुनाया कि हमने आपको सांसद बनाकर भेजा, आप लोग का प्रमोशन होता है, आप डिमोशन क्यों चाहते हैं, आप क्यों आना चाहते हैं? हालांकि बीजेपी की कुछ रणनीति हो सकती होगी इसके पीछे तो, लेकिन जो नतीजा आया है बंगाल का वो चौंकाने वाला है हर किसी के लिए। जिस तरीके से मीडिया चुनाव आयोग पर, मीडिया और चुनाव आयोग पर टीएमसी ने हमला बोला है, खुद ममता बनर्जी ने यह कहा कि चुनाव आयोग ने पक्षपात ढंग से काम किया और चुनाव आयोग सही ढंग से काम नहीं कर रहा था, और चुनाव आयोग पर तो ममता बनर्जी शुरू दिन से ही हमलावर थी। इसके अलावा प्रशांत किशोर ने भी ये कहा कि आज तक मैंने अपनी ज़िंदगी में इतना पक्षपातपूर्ण चुनाव आयोग नहीं देखा है, इतना अनफेयर काम करते हुए किसी भी चुनाव आयोग को नहीं देखा है। चुनाव आयोग पूरी तरीके से बीजेपी के लिए काम कर रहा था, बीजेपी के इशारों पर चल रहा था, बीजेपी के बताए तरीके पे काम कर रहा था। तो ये आज हमने बताया आपको वो हॉट सीट का हाल कि किस हॉट सीट पर कौन जीता कौन हारा। एक और बेहद ही इंपॉर्टेंट सीट है जो डेबरा सीट है। डेबरा सीट में दो आईपीएस ऑफिसर, दो पूर्व आईपीएस ऑफिसर चुनावी मैदान में थे, एक टीएमसी की तरफ से, एक बीजेपी की तरफ से। एक का नाम था हुमायूं कबीर जो टीएमसी के टिकट पर चुनाव लड़ रहे थे, और दूसरी भारती घोष। हुमायूं कबीर जो टीएमसी के उम्मीदवार थे उनको जीत मिली है और भारती घोष को हार का सामना करना पड़ा है। ग्यारह हजार वोट से हुमायूं कबीर जीत गए हैं और ग्यारह हजार वोटों से हार का सामना करना पड़ा है भारती घोष को। तो ये हॉट सीट थी, चर्चा का विषय था, हर किसी की नजरें नजरें जमी हुई थी, टिकी हुई थी कि क्या होगा, इन लोगों का क्या होगा, दो सौ चौरानवे सीटों में से इनका क्या होगा। और पांच सांसदों को जो उतारा गया था विधानसभा के चुनाव में विधायकी के लिए, उन लोगों पर खास तौर पर नजरें इनायत थी, लेकिन सब के सब हार गए। ये पांच जो हॉट सीट का मैंने आपको हाल बता, हाल बताया। शुभेंदु अधिकारी हालांकि अपना अधिकार बचाने में कामयाब रह गए, लेकिन बहुत ही मामूली अंतर से। हालांकि दो घंटे दो घंटे तक तो ये बताया गया कि ममता बनर्जी जीत गई, लेकिन बाद में ये खबर आती है कि नहीं नहीं शुभेंदु अधिकारी जीते हैं। तो इसकी जांच होनी चाहिए, हर कोई मांग कर रहा है, टीएमसी ने भी मांग की है कि आखिर ये कैसे, चुनाव आयोग को इस पर स्पष्टीकरण देना बेहद ज़रूरी है ताकि निष्पक्षता की जो बात कहती है चुनाव आयोग वो बनी रहना चाहिए। आखिर मीडिया में ये कैसे खबरें आ गई, दो घंटे तक बनी रही कि नहीं ममता बनर्जी जीत चुकी है। और बीजेपी का जो हाल हुआ है, बीजेपी खुद को तो पीठ थपथपा रही कि नहीं नहीं मैं तीन से चौरासी पे चौहत्तर पे पहुंच गई तो ये मेरे लिए कामयाबी है, लेकिन 2019 का अगर देखें परफॉर्मेंस तो 40 परसेंट वोट और आपको उन्नीस अठारह विधायक, अठारह अठारह सीटें मिली बयालीस सीटों में से एक सौ, अगर उससे टैली किया जाए तो 121 विधानसभा में आप आगे थे, आपका परफॉर्मेंस तो खराब हुआ है। और जो दावे कर रहे थे, जो वादे कर रहे थे कि हम 200 के पार जीत रहे हैं, उससे कम तो कुछ मंजूरी नहीं, आपने पूरी ताकत झोंक दी, लेकिन नतीजा क्या है हम सबके सामने है। तो ये हार केवल हार नहीं है, बल्कि अहंकार, तकब्बुर, घमंड, गुरूर की हार है, बड़बोलेपन की हार है। और जो का, जो अंडर एस्टिमेट किया गया ममता बनर्जी को, ये दिखाया गया कि नहीं, ममता दीदी तो पूरी तरह चोर है, करप्ट है, उनके बारे में बहुत सारी बातें की गई, उस बातों की हार है। ये अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को शेयर कीजिए और लोगों तक पहुंचाइए और सच्चाई से लोगों को रूबरू कराइए। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।